हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है IIT bhubneshwar की तरफ से। आप सभी लोगों के लिए junior technician, junior technician superintendent, junior librarian, junior बहुत वैकेंसीज पे आपका रिक्रूटमेंट आउट हुआ है। टोटल आपकी 85 वैकेंसीज के आसपास है, 85 प्लस वैकेंसीज के आसपास है और आपका कैंपस में ही जॉब लगने वाला है। IIT bhubneshwar के कैंपस में ही जॉब होने वाला है। आपका लेवल जो पैकेज है, मैट्रिक्स लेवल, वो भी काफ़ी अच्छा है, यानी कि आपकी सैलरी भी बेहतरीन होने वाली है, सब कुछ आपका इन्फॉर्मेशन अच्छी है। चलो मैं आपको पहले एलिजिबिलिटी के बारे में बता देता हूँ, जिससे कि आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल भी ना हो और जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हो वो इसको वीडियो को आगे कंटिन्यू कर सकें। देखो यार, अगर आपने बीई बीटेक कर रखी है तो आप इसमें एलिजिबल हो, diploma कर रखा है फिर भी आप एलिजिबल हो, कुछ जो वैकेंसीज हैं उन पे आईटीआई वाले कैंडिडेट भी एलिजिबल है, ठीक है। और अगर बीई बीटेक diploma की बात करूँ तो ब्रांचेज आपकी civil, electrical, mechanical, electronics and communication and computer science, ये सारी ब्रांचेज आपकी एलिजिबल हैं। एक बार और बता देता हूँ, सिविल ब्रांच है तो आप एलिजिबल हो, electrical branch and electronics and communication branch, mechanical branch फिर और कंप्यूटर साइंस ब्रांच, इतने सारे कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं। अगर आप इन ब्रांच से ताल्लुक रखते हैं तो भाई साहब वीडियो आगे कंटिन्यू करें, अदरवाइज इस वीडियो को यहीं पे लाइक करके छोड़ जाना और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लाइक करके जाना और वहां पे मेरे को बता देना कौन सी ब्रांच है, अपनी ब्रांच आगे लिखते जाना, जिससे कि आगे वीडियो जो हो उन पर भी फोकस की जा सके, ठीक है। तो चलो चलो यार मैं आगे दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे जैसे आप इनके करियर सेक्शन में आओगे तो यहाँ आपको एक रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगा। देखो यार अभी अप्लाइंग की लिंक तो इन्होंने स्टार्ट नहीं की है, लेकिन हाँ इन्होंने आपका नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और आज से ही अप्लाइंग लिंक स्टार्ट हो जाएगी। जब तक मैं डेट वीडियो बना रहा हूँ जब तक इन्होंने अप्लाइंग लिंक स्टार्ट नहीं की है, ठीक है। और इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर ही दूंगा, तो उसकी तो टेंशन आपको बिल्कुल भी लेनी नहीं है। ये वाली लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे से प्रोवाइड कर दूंगा, तो ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहाँ पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हो जो एडवर्टीजमेंट इन्होंने रिलीज किया है, ठीक है। चलो मैं डाउनलोड करके आपको दिखाता हूँ क्या इनमें पूरी प्रॉपर नोटिफिकेशन में दे रखा है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, एज ऑफ क्राइटेरिया क्या है, किस बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है, सब कुछ each and every aspect should be clear in this video. तो ध्यान से एंटायरली फोकस होकर देखना, ठीक है। तो यार ये है आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आउट किया है भुवनेश्वर की तरफ से, ठीक है। आपकी बहुत सारी वैकेंसीज है इसमें। एक्चुअली ये नोटिफिकेशन आपका 20 मई को निकला हुआ है और आज इनका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने अभी तक नहीं हुए हैं, लेकिन थोड़ी देर में आपके हो जाएंगे। तो मैं आपको टेलीग्राम पे आपको इंतला कर दूंगा कि भाई साहब आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो गए, जाके जल्दी से भर लो, ठीक है। तो देखो यार अब नीचे मैं आपको पूरा इनको इन्फॉर्मेशन दिखाऊं। टोटल इनकी जो कैटेगरीज है 11 कैटेगरीज है, इसमें आपकी वैकेंसीज निकली है। कुछ नॉन टेक्निकल वैकेंसीज भी हैं जिसमें सबको एलिजिबल है, बी ए बी एस सी वाले कैंडिडेट, तो वो भी देख सकते हैं इस वीडियो को, ठीक है। तो मैं लास्ट डेट के बारे में पहले बता देता हूँ आपको। देखो इसमें हार्ड कॉपी भी भेजनी है और ऑनलाइन भी फॉर्म पे भरना है, तो दोनों की लास्ट डेट अलग अलग है। देखो 24 जून तक आपकी ऑफलाइन भरने, ऑनलाइन भरने की आपकी डेट, और जो लास्ट डेट है जो आपको एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करने की है वो है आपकी चार तारीख, चार जुलाई, ठीक है। तो कुछ दिन और एक्स्ट्रा दिए, दस दिन के आसपास, तो आपको इनके घर पे, मतलब घर पे नहीं, मतलब IIT BHUBNESHWAR तक पहुंचाने आपके अपने डॉक्यूमेंट स्पीड पोस्ट के थ्रू इन्होंने सब कुछ मेंशन कर रखा है। तो देखो अब मैं पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करता हूँ। देखो असिस्टेंट टेक्निकल ऑफिसर में आपके पास में बीई बी टेक है, civil mechanical metallurgy electrical electronics and communication computer science with दो साल का एक्सपीरियंस किसी भी आपका रिलेवेंट फील्ड में, तो आप इसमें एलिजिबल हो। ये एक्सपीरियंस वाली है और इसमें 45 ईयर्स तक आपकी एज होनी चाहिए। एमएससी कर रखी है फिजिक्स केमिस्ट्री से और पाँच साल का एक्सपीरियंस है, फिर भी आप इसमें एलिजिबल हो, ठीक है। और भी इसमें कैटेगरी आप देख लेना, diploma कर रखा है और उसके साथ में आठ साल की आपके पास एक्सपीरियंस है, फिर भी आप इसमें एलिजिबल हो। देखो ये एक्सपीरियंस वाली पोस्ट हो गई, कुछ फ्रेशर्स वाली पोस्ट में वो मैं भी दिखा देता हूँ आपको। जूनियर सुपरिंटेंडेंट, इसमें देखो आपने बैचलर्स डिग्री कर रखी है, किसी भी बैचलर्स डिग्री, ऐसा नहीं है कि कोई इसमें बीई बी टेक होना चाहिए, किसी में भी कर रखी है तो आप इसमें एलिजिबल हो। मास्टर डिग्री कर रखी है, दो साल का एक्सपीरियंस है, फिर भी आप एलिजिबल हो। जूनियर टेक्निकल सुपरिंटेंडेंट की बात करें तो इसमें बीई बी टेक सिविल वगैरह, इसमें civil mechanical metallurgy electrical electronics and communication computer science दो साल का एक्सपीरियंस, तो भी आप इसमें एलिजिबल हो। diploma में चार साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है, वही सेम ब्रांचेस में। अब देखो मैं आपको पहले जूनियर असिस्टेंट दिखा देता हूँ जी, इसमें भी दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए और कोई भी बैचलर डिग्री आपकी एलिजिबल है, बत्तीस साल आपकी एज होने वाली है। अब देखो मैं आपको फ्रेशर्स वाली दिखाता हूँ जिसमें बीई बीटेक फ्रेशर्स वाले कैंडिडेट एलिजिबल है। देखो जूनियर टेक्नीशियन नाइन्थ नंबर की जो वैकेंसी है उसमें बीई बीटेक किसी भी फील्ड में, यानी कि mechanical, civil, electrical, electronics and communication, computer science, तो इन सारों भी ब्रांचेस में से अगर किसी में आपने अगर बीई बीटेक कर रखी है तो आप इसमें एलिजिबल हो। अगर आपने diploma कर रखा है इन्हीं सब ब्रांच में और तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें एलिजिबल हो। तो बीई बीटेक वालों को तो कोई भी एक्सपीरियंस इसमें रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन diploma वालों को तीन साल का एक्सपीरियंस इसमें रिक्वायर्ड है और बत्तीस इस लिमिट होने वाली है आपकी maximum age limit unreserved category की। फिर रिस्पेक्टिव जो भी आपको ब्रांच के अनुसार अपनी सब कैटेगरी के अनुसार आपको जो मिलती है वो मिलने की रहेगी इसमें एज रिलैक्सेशन, ठीक है। तो ये आपका पूरा क्राइटेरिया हो जाता है। और आईटीआई भी कर रखे तो फिर भी एलिजिबल हो, लेकिन पाँच साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए फिर उसमें। और जूनियर लैब असिस्टेंट में देखो अगर आपने बैचलर्स डिग्री कर रखी है फिजिक्स केमिस्ट्री में कंप्यूटर साइंस में तो आप इसमें एलिजिबल हो, यानी कि और दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। अब देखो मल्टीटास्किंग में सारे कैंडिडेट एलिजिबल है, जिस किसी के पास टेंथ प्लस है या ट्वेल्थ प्लस है तो वो सब एलिजिबल है, इसमें तो फॉर्म फिल कर सकते हो। अब मैं देखो आपको सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में बताता हूँ। पहले देखो इनकी ओपनिंग डेट देख लो, ओपनिंग डेट चौबीस मई से होने वाली है और लास्ट डेट इसकी होने वाली है आपकी 24 जून, ठीक है। और 4 जुलाई तक आपको इनके घर पे, मतलब इनके भुवनेश्वर इंस्टीट्यूट तक अपना जो ऑफलाइन सर्टिफिकेट है वो पहुंचाने। उन ऑफलाइन सर्टिफिकेट में क्या होना चाहिए, आपने जो ऑनलाइन भरा है उसकी एक कॉपी, मतलब जो प्रिंट आउट आपका निकल के आएगा एप्लीकेशन फॉर्म का, वो भरना है, वो लिखना है और उन पर साइन होना चाहिए। और अपने जो भी टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट है और जो भी आपके सर्टिफिकेट्स वगैरह हैं सबको सेल्फ अटेस्टेड फॉर्म में भेजने, ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट या फिर ओ बी सी सर्टिफिकेट या S C S T certificate, जो भी आपकी कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो भी पहुंचाने, ठीक है। तो इतना सब कुछ होने के बाद में सब इनको पहुंचाना। अब एड्रेस इन्होंने मेंशन कर रखा है और देखो इसकी फीस जो होने वाली है वो पाँच सौ रुपये होने वाली है, ठीक है। यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ है।
और देखो यार एक चीज़ और लिख रखा है S C S T and transgender category के लिए कोई भी फीस नहीं है, सब आप सभी लोगों के लिए फ्री है। तो S C S T candidate जरूर से फॉर्म फिल करें, जिस किसी की भी फीस नहीं है वो जरूर से फॉर्म फिल करें इसी को, ठीक है, क्योंकि आपको कुछ नहीं है, बस आपके डॉक्यूमेंट भरने और चांसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब देखो सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करूँ तो देखो यार सिलेक्शन प्रोसीजर इन्होंने यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं कर रखा है, बस इन्होंने यहाँ लिख रखा है कि अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट होंगे ज़्यादा तो हम इंटरव्यू भी कंडक्ट करा सकते हैं, रिटन टेस्ट भी करा सकते हैं, जैसे कि हर इंस्टीट्यूट बोलता है, तो ऐसा ही यहाँ पे मेंशन कर रखा है। अभी कोई नोटिफिकेशन उसका आया नहीं है, जैसे नंबर ऑफ फॉर्म्स ज़्यादा आ जाएंगे तो उस हिसाब से ये डिसाइड करेंगे कि आपको किस बेसिस पे सिलेक्शन करना है, ठीक है। आई थिंक ये इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर हो गई हो। और देखो एड्रेस यहाँ पे दे रखा है, मैं एड्रेस दिखा देता हूँ आपको, एड्रेस के कहाँ पे आपको सेंड करना है। बहुत अच्छा नोटिफिकेशन हो सकता है आप सभी लोगों के लिए। देखो ये है एड्रेस आपका, यहाँ पे आपको भेजना है इस एड्रेस पे अपने सारे सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट, अपने असिस्टेंट जो अपने सारे अपने आप असेस्ट करने हैं उसको, ठीक है, अपने आप सिग्नेचर मारना हर डॉक्यूमेंट पे, तो ये ध्यान रखना, विदाउट, विदाउट सेल्फ अटेस्टेड मत भेजना, पहले ही बोल रहा हूँ मैं, विदाउट सेल्फ अटेस्टेड मत भेजना क्योंकि फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अपना सेल्फ अटेस्टेड ही भेजना है और इस एड्रेस पे भेजना है जो यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है ये वाला, ठीक है। स्पीड पोस्ट के थ्रू भेजना है जिससे कि जल्दी से जल्दी पहुंच सके। आई थिंक हर इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर हो गई हो। अगर इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गई है तो भाई साहब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ी है टेलीग्राम की, वहां जाके उसे ज्वाइन कर लो। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको इसकी लिंक भी प्रोवाइड कर दी है, तो वहां पर जाके जल्दी से अप्लाई कर देना, जैसे अप्लाई लिंक ओपन होगी मैं आपको टेलीग्राम पर भी एक बार बता दूंगा, ठीक है। आई थिंक आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई। चलो मिलते हैं किसी अगली धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।